इस देखो पांसकल लौ में क्या इफेक्ट पड़ता है gravity का वह देखना पड़ा है इस टॉफिक में है ना तो हमने एक container ले लिए है लिक्विट से बहा हुआ है फिक लिक्विट से बहा हुआ है वाटर बुढ़ा हुआ है और उसके अंदर एक सिलिंडर डाल दिया हमने नहीं से अब्जेक्ट डाल दिया है इंब है तो अबजक्त डाल दिया है तो जो लिक्विट हो यहाँ तक भगा तो उपर का जो होका इसे इसलेंडर पर उपर से प्रेसर लगाएगा और नीचे जो लेड़ाइगा वह नीचे से फोर्स लगाएगा और द्लिक्राएव काम करेगी इसको करेंडर पूरे सिलिंडर को नीचे तो फोर्स होगा mg तो हम निकालेंगे सबसे पहले इस सिलिंडर का वेट तो वेट वेट और सिलिंडर किसी भी चीज का वेट निकालने के लिए उसका मास उसका मास मंटिफ्लाई बाइ एक्सलेशन द्यूटू ग्रैविटी यह फॉर्मूला होता है है नहीं मास और वेट मंटर होता है वेट डिफ्रेट हो सकता है प्लेश तो было G, अमस मतलब नबर अपवालिक्तै के वेट डिफ्रेट होगा और क्योंटेंड द्यूट गर्वेटी तो मास इंटू जी है और हम जानते हैं हम क्या जानते हैं density is equal to होता है मास upon volume तो मास जब यहां से निकालेंगे तो रो इंटू वी हो जाएगा मास के जब यहां पर हम लिख देते हैं रो वी और यह जी जानते हैं और हम जानते हैं हम क्या जानते हैं volume is equal to four upon three five y, volume is equal to area area into height area into height होता है वाइ cylinder का क्या होता है पाई यार स्क्वेर है पाई यार स्कुरे एच पाई यार जानते हैं एर ए और थ हम क्या रख सकते हैं वोल्यूम के जार पर इंटू एच्ट तो एडिया क्या है ए और एंस तो एच्छी है इसका एच्छी है ना इसका एच्छी है और यहां क्या बच गें और रो बचा और जीव ठीक अब हम प्रेसर निकालेंगे प्रेसर निकालेंगे, फोर्स निकालेंगे, कि इसमें कितना फोर्स लग रहा है, है ना, ठीक, तो, लेट, पी वन एंड, पी तू, बी दा, प्रेसर, प्रेसर, प्रेसरU, on points a and b, इस point पे जो प्रेसर लग रहा है और इस point पे प्रेसर लग रहा है वह different होगा क्योंकि नीचे क्या है नीचे जो पूरे यहां पे जो इस point पर प्रेसर लग रहा है इस इस सिलिंडर की कारण तो हमने प्रेशर लग राई और प्रेशर लग रहा है। अब कि दलते हैं पुर्स पुर्स ऑंक्टिंग एक्टिंग कर रहा है कि तो प्रेसर होता है फॉर्ट ऑपां एरिया वह और यहां पर अगर प्रेसर इश्चर्ट होता है अगर F is equal to निकालेंगे तो A into P नहीं आ जाएगा F is equal to अगर निकालेंगे तो इन दोनों का multiply नहीं हो जाएगा P A हो जाएगा P A ना तो मैं क्या देख सकते है P A लेकिन वहाँ पर प्रेशर क्या है प्रेशर क्या है प्रेशर क्या है अब निकालते हैं फोर्स अब फोर्स कितना एक्ट कर रहा है प्रेशर क्या प्रेशर क्या है अब वाटर जो है वह अगर एक्विलिब्रियम में है तो बाहर से कोई इसमें अगर एक्स्टार्नल इफेक्ट नहीं पड़ेगा यह यह फोर्स और यह फोर्स को माइनस करने पर जीरो आएका यह फोर्स और यह फोर्स को माइनस करने पर क्या आएगा कोई भी अगर चीज अगर एक्विलिब्रियम में है अगर कोई भी फोर्स एक्विलिब्रियम में है कोई भी चीज अगर एक्विलिब्रियम में है तो जो फोर्स एक्ट कर रहा है वह सिमिलर होगा यह एक्विलिब्र अब अब इस नाओ इफ लिक्विट निक्विट इन इस एक वियां है इस तो देखो यहां पर मैं थोड़ा सबना लेता हूं इस चीज को फिर से यहां लोग अगर लिक्विट जो है एक्विलिब्रियम में तो इसे को क्या होता है एक जो फोर्स एक्ट कर रहा था ने तो एक्विड एक्ट लिएक्ट में तो ए हम बना सब्सक्राइब इस जीरो है ना अब यहां पर जागा किसलिए मैंने छोड़ा है क्योंकि एक फोर्स उपर एक्ट कर रहा था वाटर के कारण वाटर की वेट के कारण उपर से लेकिन यह इस पॉइंट पे इस पॉइंट पे यह जो सिलिंडर का वेट है वह भी काम करें वह भी वेट तो नीच यानि यह पूरा पूइंट फोर्स तरह पर इस पॉइंट पर प्रक्णार करें दो हैं इस पॉयंट का चेडा लग रहा है पहलं को तो प्याbayम फोर्स लगतधा है और इस सिलिंडर का मास भी है कितना आया है ए एच रो जी यहां पर दिखेंगे पॉइंट समझ में आना क्योंकि इस पॉइंट पे दो फोर्स काम कर रहें ऊपर से एक नीचे से जानवर्ड एंड अपवर्ड अगर यह मैं यहां पर खड़ा हूं अगर मेरा वेट सिक्स्टी है त तो मेरा वेट के कारण नीचे अर्थ पर 60 kg का क्या जितना भी फोर्स एक्ट कर रहा है मेरे वेट के कारण अर्थ पर उतना ही अमाउंट अप फोर्स कोन लगा रहा है अर्थ लगा रहा है अपवर्ड डायेक्शन में यानि दोनों को माइंस करने पर क्या आएगा जीरो आएगा वही लाजी के हां पर चल रहा है सेम अगर कोई कॉंटिती सेम है तो माइंस करने में क्या है अब यहां पर एफ वण की वैलू रखते हैं और एफ टू की वैलू रखते हैं तो F1 की वैलू क्या है P1 A और यह तो इतना ही है और यह है P2 A is equal to 0 अब इसको हम उधर ट्रांसफर करते हैं इसको हम उधर ट्रांसफर करते हैं तो यहां पर से ए और एक कैंसल करेंगे तो यह P1 A प्लस H रोज माइनस P2 A और यह H प्लस में हो जाएगा ए प्लस वाला माइनस में माइनस वाला प्लस हो गया प्लस वाला माइनस हो और यह बचा नेगेटिव ए एच रोजी यह पूरा कॉंटिटी कट जाएगा अब क्या बचा यहां पर देखो यहां पर यह है इक्वेशन थर्ड से पता चलता है जो ग्रैविटी के कारण जो प्रेसर है यहां पर जो प्रेशर है तो ज्यादा प्रेशर यहां पर है यहां पर कितने का डिर्फरेंट्स है दोनों में रो जी कितना यानि कि प्रेसर डिफ्रेंट है और वो इसका यूज करेंगे हाइड्रोस्टाटिक पाराबॉक्स में तो यहां पे इसके हीचे हम लिख लेंगे it is clear that pressure acting on two point is different तो यहां पे इसके हीचे हम लिख लेंगे